नमस्कार साथियों, कैसे हो सभी लोग? उम्मीद करता हूँ काफ़ी बेहतर स्थिति में आप सभी लोग होंगे। और एसएससी के एमटीएस और हवलदार का फॉर्म आ चुका है और आप सभी लोगों ने इस फॉर्म के बारे में ज़रूर कहीं ना कहीं पढ़ा ज़रूर होगा। अभी जहां आप हो यह है एसएससी की Official Website और जो एमटीएस का और हवलदार का फॉर्म आया था इसका डिटेल्ड वीडियो, Detailed Notification के ऊपर जो वीडियो था वो हम अपने यूट्यूब चैनल पर बना चुके हैं। यूट्यूब चैनल का नाम है गवर्नमेंट जॉब अलर्ट्स और जब आप इसके वीडियो सेक्शन में जाओगे तब आपको पहला ही वीडियो एसएससी का एमटीएस का नोटिफिकेशन आउट वाला दिख जाएगा। तो आप इस वीडियो को अगर अभी तक नहीं देखे हो तो प्लीज़ जाके एक बार देख लेना, इसमें आपको सारी चीज़ें डिटेल्ड वर्जन में मिल जाएंगी। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने आज के सेशन की तरफ और आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, हम करेंगे एमटीएस के फॉर्म को फिलअप। कैसे एमटीएस का फॉर्म फिल किया जाए उस पर बातचीत करेंगे। तो जब आप एसएससी की वेबसाइट ओपन करोगे तब आप क्या पाओगे कि यहां पे आपको लॉगिन का पोर्टल मिलेगा, लॉगिन का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आपने अभी तक जिंदगी में कभी एसएससी का कोई भी फॉर्म नहीं भरा है, मेट भी वो एमटीएस हो, मेट भी वो सीएचएसएल हो, मेट भी वो एसएससी का सीजीएल का फॉर्म हो या एक्सवाईजेड कोई भी फॉर्म हो, एसएससी के पोर्टल पे अगर आपने जाके आज तक कभी कोई फॉर्म नहीं भरा है तब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे न्यू यूजर का रजिस्ट्रेशन करना होगा। और अगर कभी भी आपने एसएससी का फॉर्म भरा है तो आपके पास में यूजर नेम और पासवर्ड पहले से होगा, आपको सिर्फ ये कैप्चा डाल के लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो हम एक बार देखते हैं कि भाई न्यू यूजर का रजिस्ट्रेशन कैसे होता है। तो न्यू यूजर पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में हमारा एक पेज ओपन हो जाएगा। उस पेज में हम देखेंगे कि हाँ भाई हमको क्या-क्या जानकारियां भरनी हैं, जहां पे आपका आधार कार्ड वगैरह सब कुछ मांगा जाता है। एक बार पेज ओपन होने में थोड़ा सा समय लग रहा है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है एसएससी की वेबसाइट पे थोड़ा सा लोड आ जाता है। तो ये हमारा पेज ओपन हो गया, यहाँ पे बेसिक डिटेल्स भरने का ऑप्शन आ रहा है। फिर आएगा option additional contact details, additional and contact details, और उसके बाद डिक्लेरेशन आएगा और फिर आप आगे बढ़ के अपना फॉर्म सबमिट, वो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लोगे। और जब ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपके पास में ये यूजर नेम और ये पासवर्ड आएगा। क्लियर है? तो एक बार देखते हैं भाई रजिस्ट्रेशन के टाइम पर आपसे क्या-क्या जानकारी चाहते हैं ये लोग। तो do you have a Aadhaar? बिल्कुल भाई, अगर आधार है तो यस कर दीजिए और यहाँ पे आधार और वेरीफाई आधार कर दीजिए। और अगर नहीं है तो फिर टाइप ऑफ आईडी आपसे पूछेंगे कि क्या ड्राइविंग लाइसेंस है, एम्प्लॉय आईडी है क्या गवर्नमेंट और पीएसयू या प्राइवेट की, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, स्कूल और कॉलेज का आईडी कार्ड है या वोटर आईडी है। तो अगर आधार कार्ड है तब आधार से आगे बढ़ सकते हो और अगर आधार कार्ड नहीं है तब आप दूसरी आईडीज का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है।
यहाँ पे आपको अपना नाम डालना होगा, जो भी आपका नाम है। नाम थोड़ा सा भाई इन चीज़ों का ध्यान रख लेना कि नाम में स्पेलिंग मिस्टेक्स ना हो और सरनेम में कोई गलती ना हो। दूसरी चीज़, नाम में कोई भी सैल्यूटेशन नहीं आएगा, मिस्टर, मिसेज या श्री, श्रीमती कुछ नहीं, डॉक्टर भी नहीं। अगर आपके आगे नाम के आगे डॉक्टर लगाते हो आप तो डॉक्टर भी नहीं लगेगा, डीआर भी नहीं लगेगा, ठीक है। नाम वो रखिएगा जो टेंथ के मार्कशीट में है। वेरीफाई करिए नाम। अगर आपका ज़िंदगी में कभी नाम चेंज हुआ है तो यस करके यहाँ पे वो नाम डालिए, और वरना फिर कोई दिक्कत नहीं। फादर्स नेम, फादर नेम का वेरीफाई करिए, mother's name, mother name verify करिए। इसमें भी वही चीज़ है कि कोई भी सैल्यूटेशन नहीं लगेगा और ना ही लेट भी नहीं लगेगा, और ना ही डॉक्टर लगेगा, ना प्रोफेसर लगेगा। और टेंथ के मार्कशीट में जो आपका, आपकी टेंथ की मार्कशीट में जो आपके पापा जी और मम्मी जी का नाम है वो यहाँ पे पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ जो आपकी रहेगी वो आप डाल दीजिए। डेट ऑफ बर्थ में गलती हो जाती है कभी कभी, कुछ बच्चों का ऐसा होता है कि उनकी डेट ऑफ बर्थ मान लेते हैं कि भाई चार जनवरी है, लेकिन उनके डॉक्यूमेंट्स में पंद्रह फरवरी लिखा हुआ है, है ना। कभी कभी चेंजेस होते हैं एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ में और डॉक्यूमेंट वाली डेट ऑफ बर्थ में, तो ये अंडरस्टूड है कि हाँ भाई आपको डॉक्यूमेंट वाली डेट ऑफ बर्थ डालनी है, एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ से कोई लेना देना नहीं। मेट्रिकुलेशन एग्जाम डिटेल्स आपसे मांगी जा रही हैं कि एजुकेशन बोर्ड कौन सा था, उसके बाद रोल नंबर क्या था, ठीक है ना, ईयर ऑफ पासिंग क्या था, है ना, जेंडर क्या है आपका, male female transgender, and then फिर लेवल ऑफ एजुकेशन। इसमें हायर एजुकेशन आपको डालनी है कि कितने तक आप पढ़े हो, मैक्सिमम आपने क्या किया है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया तो ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन किया तो पोस्ट ग्रेजुएशन, अगर पीएचडी करे हो तो PhD. Then mobile number verify कर लीजिए, ईमेल आईडी वेरीफाई कर लीजिए, स्टेट अपनी बता दीजिए कौन से स्टेट से, सेव करके आगे बढ़ जाइए। जब आप सेव करेंगे नेक्स्ट पे पहुंच जाएंगे, तब नेक्स्ट पे आपसे क्या मांगा जाएगा, आपकी एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स मांगी जाएंगी, जैसे कि आपका एड्रेस हो गया, ठीक है ना। सो वहां पे आपको वो सारी डिटेल्स फिलअप करनी है। फिर एक डिक्लेरेशन होगा, वो डिक्लेरेशन फिलअप करना है और आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। और जब आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेते हैं तब इस तरीके से आपका एक यूजर नेम और एक पासवर्ड क्रिएट हो जाता है। आपको सिर्फ कैप्चा डालना है। जैसे मैं अभी एक कैप्चा डाल के आपको दिखाता हूं कि लॉगिन करना कैसे है। जैसे आप कैप्चा डालेंगे लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन, अच्छा देखो एरर आ गया। कभी कभी इनकी एसएससी की जो वेबसाइट है थोड़ा सा लोड बढ़ जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, परेशान नहीं होना है। और एक बार हम क्या करते हैं, एक बार फिर से लॉगिन कर लेते हैं। कैप्स दबा के एल एक्स देन वाई, फिर कैप्स दबा के एफ एंड देन फिर पी, ठीक है। लॉगिन कर लें। लॉगिन करके देखते हैं भाई क्या लॉगिन हो जा रहा है। अब अभी भी नहीं हुआ, चलो एक बार फिर से ट्राई करते हैं। डी कैप्स हटाओ, डी देन कैप्स में है के, फिर है एच एम एच, ठीक है। अभी कैप्चा सही है ना, ठीक है। तो एक बार लॉगिन करते हैं। You are already logged into the system, please log out to continue. Okay, हालांकि अभी हम लॉगिन हमें तो नहीं दिख रहा है, तो एक बार लॉग आउट कर देते हैं एंड then फिर हम लॉगिन करते हैं for the safer side. Seven X three two B, अब हो जाएगा लॉगिन। ठीक है, इस तरीके से आप लॉगिन हो गए हैं। वेलकम टू आपका नाम आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। ये देखो MTS का पहला फॉर्म आ रहा है, यहाँ पे CHSL का भी फॉर्म है, फिर यहाँ पे GD का फॉर्म है, फिर यहाँ पे CGL का फॉर्म है। तो जितने भी फॉर्म्स आए सब लाइन से लगे हुए हैं। ठीक है, अब अगर आपने इनके रजिस्ट्रेशन करे होंगे तो फिर आप अपना एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हो। हम बात करते हैं अभी MTS के ऊपर। MTS का नोटिफिकेशन का लिंक आपको यहाँ मिल जाएगा, अप्लाई करना है तो यहाँ मिल जाएगा, एप्लीकेशन को प्रिंट करना है तो यहाँ पे कर सकते हो, ऑफलाइन चालान डाउनलोड करना है तो यहाँ पे, पेमेंट करना है तो यहाँ पे क्लिक करो, पेमेंट का स्टेटस देखना है यहाँ पे क्लिक करो, एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है यहाँ पे क्लिक करो, और डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट करना है तो यहाँ पे क्लिक करो। सारे ऑप्शंस आंखों के सामने उन्होंने दे दिए हैं। ठीक है, हमें क्या करना है भाई, हमें सबसे पहले अप्लाई करना है, तो हम अप्लाई करेंगे। अप्लाई पे हमने जैसे ही बटन दबाया, हमारी कुछ डिटेल्स प्री फिल्ड आ जाएंगी, कुछ डिटेल्स प्री फिल्ड आ जाएंगी, वो हमेशा की ऐसी ही रहेंगी। क्योंकि हमने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो हमारी जितनी भी डिटेल्स हैं वो सारी की सारी आ गई। अब हमसे प्रेफरेंस पूछा है कि हम अपने सेंटर, एग्जामिनेशन सेंटर की प्रेफरेंस क्या चाहते हैं। तो हमने तीन सेंटर्स डालने हैं, तो हम तीन सेंटर्स डालेंगे, वो डालने होंगे हमें यूपी के अंदर। क्यों? क्योंकि हमने स्टेट यूपी फिल किया है। ठीक है, अच्छा जी, इसमें अब देख लेते हैं भाई, हमने तीन स्टेट्स डाल, तीन सिटीज डाल दी हैं। Medium of computer based examination कौन से लैंग्वेज में चाहते हो? मैंने आपको MTS के जब फॉर्म सॉरी नोटिफिकेशन के बारे में बताया था तो उसमें बताया था थर्टीन लैंग्वेजेस में पेपर होगा, रीजनल लैंग्वेजेस में, एक्सेप्ट हिंदी और इंग्लिश, मतलब टोटल पंद्रह लैंग्वेजेस में एग्जाम होने वाला है। एक बार काउंट करें कितनी लैंग्वेजेस हैं, तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह और तीन पंद्रह। तो इंग्लिश हिंदी हटा के तेरह रीजनल लैंग्वेजेस हैं। Medium of English sorry medium of computer based examination वो है हमारा इंग्लिश रखेंगे। तो आपकी मर्जी है आप क्या करना चाहते हो। वेरीफाई मीडियम इंग्लिश, ठीक है। Whether you are ex serviceman, no, ठीक है। आर्म्ड फोर्सेज ये सब कुछ हट जाएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें खत्म हो गई, ठीक। ये सब कुछ प्री फिल्ड भी होती हैं इसमें कुछ चीज़ें। वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, अगर एज रिलैक्सेशन देख रहे हो, अगर आप जनरल कैटेगरी से नहीं हो तो फिर एज रिलैक्सेशन देखोगे। हम नहीं हैं, मतलब हम जनरल कैटेगरी से हैं तो इसलिए हम एज रिलैक्सेशन नहीं देख रहे हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे स्टेट्स वाइज, स्टेट वाइज आ गया एज रिलैक्सेशन एंड then फिर ओके, यहाँ पे स्टेट वाइज पूरा ये इन्होंने दे रखा है।
कोड दे रखा है, तो कोड आप ध्यान रख लो। जैसे अगर हम यूपी का कोड देखें तो यूपी का कोड क्या रहेगा, आगे हो सकता है काम आए, है ना, तो एक बार यूपी का कोड देख लो। जैसे लखनऊ हवलदार देखेंगे अगर हम, लखनऊ हवलदार 23 कोड है। और लखनऊ से रिलेटेड कुछ है क्या? ये आपको आपके स्टेट, आपकी सिटी के अकॉर्डिंग देखना होगा और उसको याद रखना होगा। जब आप फॉर्म फिल करोगे उसका कहीं ना कहीं कोई ना कोई इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है। चलो आगे देख लेंगे, आगे बढ़े, ठीक है। प्रेफरेंस ऑफ स्टेट्स, तो यहाँ पे आपको वो सारे नंबर्स लिखने होंगे जो हम ऊपर देख रहे हैं, है ना। प्रेफरेंस ऑफ स्टेट, तो प्रेफरेंस हम सबसे पहले देंगे अपना नियरेस्ट सिटी को। तो नियरेस्ट सिटी कौन सी हो जाएगी हमारी, 23 लखनऊ, ठीक है। आपकी जो भी हो सकती है, आपकी कुछ भी हो सकती है, हमारी नियरेस्ट कौन सी है वो हम अपने हिसाब से देख लेंगे, राइट, ठीक है। आगे देखते हैं भाई, लखनऊ के बाद में हम उत्तर प्रदेश लिख सकते हैं 25, ठीक है। उसके बाद हम क्या लिख सकते हैं, उसके बाद हम लिख सकते हैं दिल्ली लिख सकते हैं, दिल्ली 20 एंड दिल्ली 18, ठीक है ना। तो 20 एंड then फिर 18, ठीक। अच्छा, इसमें मिनिमम कुछ है क्या कि इतने प्रेफरेंसेस रखने ही हैं? ऐसा कुछ नहीं है ना, ठीक है। फिल ऑल द प्रेफरेंसेस, अच्छा, filling of all the preferences is mandatory, however if you want to give limited preferences then enter X in the remaining boxes, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो इतना हो गया, ठीक। इसके बाद हम फटाफट से क्या करते हैं, हम X दबा लेते हैं, हर जगह X कर, X हो गया, ठीक है। एक जगह हमने X दबाया तो बाय डिफॉल्ट सब में X आ गया। ये देखो कितनी अच्छी चीज है। हायर एजुकेशन, ठीक है, हायर एजुकेशन में हम अपना हायर एजुकेशन डाल देते हैं, बीटेक किया हुआ है। Details, higher education, details of qualifying exam educational qualification, ठीक है, इक्विवेलेंट टेंथ, ठीक, पास्ड हो गए हैं दिल्ली, ठीक है, ओके, परसेंटेज, ठीक। Do you want to make your personal information? No, ठीक है। यहाँ पे आपका एड्रेस आ गया है जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर डाला था। अब यहाँ पे आपसे फोटोग्राफ और सिग्नेचर मांगा जाएगा, तो ये आपको भरना, मतलब यहाँ पे आपको अपनी फाइल अपलोड करनी होगी फोटोग्राफ और सिग्नेचर की। अच्छा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जो फोटो आप अपलोड करें उसमें आप चश्मा ना लगाए हों, ठीक है। मैं एक डमी फोटो अपलोड कर रहा हूँ, उसमें आप चश्मा ना लगाए हो, कैप ना लगाए हो, और वो फोटो 18 अक्टूबर या उसके बाद लिया गया हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सिग्नेचर अपलोड कर देते हैं, ठीक। सारे फाइल साइजेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, इन चीज़ों का ध्यान रख लेना, ठीक है। हमने डमी अपने पास रखा है। Whether the photograph has been taken, yes, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, I agree कर लेते हैं एंड then फिर हम अपना कैप्चा डाल लेते हैं, एम एस एच बी के, ठीक है, और प्रीव्यू कर लेते हैं।
अच्छा जी, ओके। तो देखो अब हमारे साथ क्या हो रहा है कि एज का रिलैक्सेशन जो कि हमें नहीं मिल पा रहा है, क्यों? क्योंकि अनरिजर्व्ड कैटेगरी है और हमारी एज जो है वो 29.5 है, इसीलिए हम आगे प्रोसीड नहीं कर पा रहे। ठीक है, एरर आ गया कि हाँ भाई एज का आपका जो है वो नहीं हो पा रहा, you are not eligible as per the date. ठीक है, तो इस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना होगा और इस तरीके से आप आगे बढ़ोगे। ये जो चीज़ें हैं ये मैंने आपको पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शंस बता दिए हैं, सारी चीज़ें आपने यहाँ पे अपलोड कर दी हैं, फोटो वगैरह सब कुछ आ गया, बस आपको प्रीव्यू करके और सबमिट करना है, दैट्स इट। तो दिस इज द वे। इसके बाद सिर्फ आपका पेमेंट का ऑप्शन बचेगा, वो आप पेमेंट जब आप कर दोगे एंड देन फिर आपका हो जाएगा। ठीक है ना, इतना सही है, बोलो भाई। ठीक है, यहां से आप क्या कर सकते हो, अपना पेमेंट कर सकते हो। ठीक, you are not applied for this examination, जब आप अप्लाई कर दोगे तो पेमेंट देख पाओ, पेमेंट कर पाओगे, पेमेंट का स्टेटस देख पाओगे यहाँ पे। ठीक है, एंड देन फिर एप्लीकेशन का स्टेटस देख पाओगे आप। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। दिस इज द वे जहाँ से आप, जिस तरीके से आप एसएससी के एमटीएस का और हवलदार का फॉर्म फिलअप कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा, आपको चीज़ें क्लियर हो पाई होंगी कि हाँ भाई अब हम किस तरीके से फॉर्म भरें, किस तरीके से आगे बढ़ें। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये सेशन अच्छा लगा होगा। Please do like and share the session and subscribe the channel also. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you so much, bye bye, take care. And SSC के एमटीएस का बैच ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, uh, सात बजे उसमें रीजनिंग की क्लास होगी जो कि मैं लेने वाला हूँ। तो रीजनिंग की क्लास में शुभम सर आपके साथ रहेंगे जो कि मैं हूँ, तेईस जनवरी से शाम के सात बजे। बने रहिएगा इस चैनल पर। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा।